What's up guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Karan और आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं Minecraft. सो गाइस, जैसा आप लोग देख सकते हो मैं हूं फिलहाल अपने क्रिएटिव वर्ल्ड में और आपको पता ही होगा भाई क्रिएटिव वर्ल्ड में आके हम क्या कहते हैं, बनाते हैं मॉडर्न और woodenhouse के ट्यूटोरियल। सो गाइस, बट इस वाले हाउस में, इस सॉरी वीडियो में हम बनाने वाले हैं भाई इस प्यारे से modernhouse का एक Interior Tutorial जो कि भाई देखने में बहुत ही प्यारा होने वाला है, ठीक है। तो फिलहाल चलते हैं इस हाउस के अंदर। सॉरी, अंदर जाने से पहले ऐसा करते हैं कि यहीं से काम अपना स्टार्ट कर देते हैं। सबसे पहले बाहर अपना सेम इस वाली चीज़ को हम प्लेस कर देते हैं। सॉरी, गलती से मैं उसके अंदर लीफ प्लेस कर रहा हूँ, ठीक है, जो कि अपना हाउस के इंटीरियर लुक को इन्हेंस करेगी, ठीक है। और बाहर लगा देंगे दो इसके साथ लाइट। बाकी आ जाते हैं भाई अपने हाउस के अंदर। और यहाँ पे आने के बाद हमने क्या करना है, सबसे पहले हमने अपने पास यहाँ पे प्लैंक्स लेने हैं और यहाँ से एक वही वॉल बनानी है, ठीक है। सबसे पहले एक वॉल बना देंगे हम यहाँ से, ऐसे करके यहाँ तक, ऐसे, ठीक है। फिर उसके बाद हम इसको वॉल को ना यहाँ से भी बढ़ाना स्टार्ट करेंगे, ऐसे करके हम इसको यहाँ तक ले आएंगे और इस पूरी जगह को ना हम कवर कर देंगे, मतलब जो ये अपनी स्टेयर्स है उसको पूरा कवर कर देंगे। उसके बाद क्या करना है, यहाँ से वन टू थ्री फोर छोड़ के बाद यहाँ से हम इसको ब्रेक करेंगे। सॉरी, गलत छोड़ दिया, आ, ऐसे, मतलब ये वाला एक ब्लॉक छोड़ना चाहिए। उसके बाद दो हम यहाँ पे ब्रेक करेंगे। और वही चीज़ मैं सोच रहा था भाई, कुछ मैं भूल तो नहीं रहा हूँ, वो है भाई अपने ये डोर्स, ठीक है। तो इतना काम होने के बाद हम यहाँ पे प्लेस कर देंगे भाई डोर। तो पहले इसको बंद कर दिया जाए और यहाँ से हो गया भाई अपने ऊपर जाने का रास्ता, ठीक है। ये हो गया भाई अपना ऊपर वाला फ्लोर, ठीक है। ये हो गया भाई अपना नीचे वाला फ्लोर, ठीक है। तो उसके बाद हमने क्या करना है भाई, यहाँ पर दो की स्पेस बच रही है, पहले तो उसको हम यहाँ से ब्रेक करेंगे, ठीक है। सबसे पहले तो भाई अपने पास यहाँ पे बैरल है, तो हम इसको वन टू थ्री करके यहाँ पे बैरल प्लेस करेंगे। और उसी के साथ हम क्या करेंगे, यहाँ पे वन टू और इसके अंदर हम प्लेस कर देंगे दो अपनी लीव्स, ठीक है। बाकी यहाँ पे लगा देंगे हम एक छोटा सा लाइट के लिए सोर्स। उसके बाद गाइज ये छोटी सी जगह है, यहाँ पे हम क्या करेंगे one two three one two one two one one करके ऐसे करके बुक शेल्फ लगा देंगे, ठीक है। और इसके यहाँ पे रख देंगे एक टॉर्च, सॉरी टॉर्च कह रहा हूँ, लालटेन, ठीक है। और इसके सॉरी इसको ना थोड़ा और आगे को एक्सपेंड करना है ऐसे करके, ठीक है, ताकि जो अपना क्राफ्टिंग टेबल है वो यहाँ सेंटर में आ सके, ठीक है, और देखने में भी बढ़िया लगे। बाकी इसी के साथ हम थोड़ा बहुत यहाँ पे क्या बोल सकते हैं कि वो कर सकते हैं एडिटिंग वगैरह, एडिटिंग कह रहा हूँ सॉरी, ऐसे करके हम सॉरी ऐसे करके हम इसको यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। बाकी थोड़ा सा काम और है, वो है भाई अपना यहाँ पर एनविल और एनविल हो गया, इसी के साथ यहाँ पे हो गया अपना भैया एक smithing table. Oh sorry, smithing table ने तो इसको छुपा दिया। यहाँ स्मिथिंग टेबल रख देते हैं खाली, एनविल हम क्या करेंगे इसके ऊपर प्लेस कर देते हैं ऐसे करके। हाँ ये चीज़ ठीक है, ये चीज़ वैसे भी देखने में बढ़िया लग रही है, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं गाइस अपने इस साइड पे। इस साइड पे हमने पहले अपना ये थोड़ा सा सामान यहाँ से रिप्लेस करना है और उसके बाद सबसे पहले एक सॉरी एक दो हमने यहाँ पे ये प्लेस करने हैं, ठीक है। इसके अंदर हमने बुश प्लेस करके और इसके ऊपर ग्रास प्लेस कर लेना है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे वन टू थ्री बैरल प्लेस करने हैं और इसके पीछे वैसे भी ग्रास के पीछे ग्रास दिखेगा नहीं तो कोई बात नहीं, ऐसे करके। बाकी वहाँ पे अपना जो बैरल है वो भी यार बैरल छुप गया यार, तो ऐसा करेंगे बैरल की जगह हम इधर को शिफ्ट कर देते हैं, उधर ग्रास लगाकर इसके ऊपर ही बैरल लगा देते हैं, ठीक है। और जो ये जगह बच रही है यहाँ पे हम दोबारा से अपना ये प्लेस कर देंगे ऐसे करके, ठीक है। तो ये जो जगह है ना थोड़ी हाइड हो जाएगी। बाकी हम इस बैरल को इसके ऊपर भी लगा सकते हैं, बट ये थोड़ा सा I think अजीब लगेगा तो उसका हम यूज़ नहीं करेंगे। बाकी एक चीज़ मेरे को और चाहिए वो है भाई अपनी यहाँ पर स्टेयर जो होने वाली है अपनी क्वार्ट्स की, ठीक है। तो इसको हम यहाँ ले लेंगे, तो इसको हम यहाँ से प्लेस करेंगे वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो ये होगी भाई अपनी एक प्यारी सी क्या बोलते हैं सोफ़ा चेयर है ना, ऐसे करके, ठीक है। सिर्फ टाइम पास के लिए बैठने के लिए होगी ये। और यहाँ पे हम यूज़ करने वाले हैं अपने one two three one two three हल्क मतलब जो लाइट ब्लू और वाइट कलर के उसमें कारपेट को। बाकी जो बैक साइड है इसको हम ये लगा देंगे यहाँ पे, नहीं अच्छा नहीं लगेगा, छोड़ो रहने दो, ऐसी खुला ही अच्छा लग रहा है बैक साइड में, ठीक है। और हम यहाँ से आराम से आ सकते हैं छुप के, और यहाँ से अगर हम अपना ये एसेस कर सकते हैं जो अपना क्या बोलते हैं वहाँ पे बैरल छुपा रखा है। कुछ चीज़ें छुपी रहनी चाहिए गाइस, वो बढ़िया लगती हैं, ठीक है। बाकी यहाँ से हम बाहर का व्यू आराम से देख सकते हैं जो कि देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है, ठीक है। बाकी एक अपना प्यारा सा एन्चेंटमेंट रूम भी हो चुका है और यहाँ पे बैठ के हम इंजॉय भी कर सकते हैं। बाद में आ जाते हैं भाई अपने इस वाले रूम में जो एक छोटी सी गैलरी टाइप है, ठीक है। और सबसे पहले हम यहाँ से इसको हटाएंगे। यहाँ पे मैंने लाइट अप का सोर्स दिया क्या? नहीं, आ, यहाँ लाइट अप दे देते हैं, एक सोर्स से दे देते हैं बस, क्योंकि वैसे भी बहुत सारा वहाँ पे लाइट का वो है, तो क्योंकि वहाँ से हम बाहर को भी थोड़ा लाइट अप दे सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद आ जाते हैं यहाँ पर, और इसके बाद यहाँ पे आके हमने क्या करना है, सबसे पहले सेम भाई सेम जो हम करते ही हैं वो है गाइज अपना ये वन टू, ठीक है, थ्री फोर। इसमें प्लेस करो इसको, इसमें प्लेस करो इसको, इसमें प्लेस करो, इसमें प्लेस करो, ठीक है, और इसमें प्लेस करो।
और यहाँ पे अंधेरा हो चुका है क्योंकि बाहर भी I think अंधेरा होने वाला है कुछ टाइम में। और मेरे को चाहिए होंगे भाई यहाँ पर अपने oak planks, sorry oak stair और ओक के स्लैब्स, ठीक है। यहाँ पे डाउन फेस करके लगाएंगे और इधर भी हम इसको डाउन फेस करके लगाएंगे और यहाँ से हम पूरा इसको क्या कर देंगे, यहाँ तक कवर कर देंगे, ठीक है। एक यहाँ पे लगा देते हैं और एक यहाँ पे लगा देते हैं। इतना I think यहाँ पे लाइट सोर्स ठीक रहेगा। बाकी एक यहाँ पर ऐसे करके स्टेयर लगा देंगे और एक लगा देंगे यहाँ पर। ऐसा करते हैं ना, इसको यहाँ पे लगाते हैं, सॉरी यहाँ पे लगाते हैं। और इसके अंदर हम रखेंगे भाई अपना क्राफ्टिंग टेबल। क्राफ्टिंग टेबल कहाँ पे है भाई अपना, यहाँ पर क्राफ्टिंग टेबल आएगा, ठीक है। और अब रखते हैं इसके अंदर भाई अपनी ये पिकल्स, ठीक है, आइटम्स, ये भी ले लो, ये भी ले लो, तुम ये भी ले लो, ठीक है। तो सबसे पहले तो भाई यहाँ पर रखेंगे हम अपनी ये, ठीक है। और इस साइड रख देते हैं अपने सी पिकल्स, ठीक है। इस साइड भी हम, सॉरी नीचे रख दिया, ऊपर रख देते हैं अपना ये, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा एक अपना भाई ये ब्रूइंग स्टैंड, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा भाई अपना एक ये क्या बोलते हैं इसको, स्टोन कटर। और यहाँ पे इसको नीचे करके ऐसे करके टांग देंगे, जो कि ये देखने में बढ़िया लगेगा, ठीक है। बाकी इसी के साथ क्या करेंगे हम, जो जगह बची है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर और यहाँ पर, इसको रहने नहीं, यहाँ पर इसमें हम लगा देंगे भाई कुछ आइटम्स वगैरह, जैसे कि मैं प्लेस कर देता हूँ फ़िलहाल के लिए इनको ही, दो को, तीसरी इसको, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इनको ही इसके अंदर आइटम्स को प्लेस कर दिया है। बाकी जो एक गैलरी है भाई, इस पूरे में भाई हमने कारपेट प्लेस करना है वाइट और ब्लू के, इसमें यहाँ से स्टार्ट करना है वाइट ब्लू, ठीक है। उसके बाद भाई यहाँ पे हम चेस्ट ले लेते हैं और ये जो जगह है ये पूरी हमारी चेस्ट के लिए आएगी, ठीक है। बाकी इधर कोई ऐसी जगह तो खाली तो नहीं बची है जहाँ पे हम चेस्ट वगैरह प्लेस कर सकते हैं, नहीं, यहाँ सामने चेस्ट प्लेस करना ठीक नहीं रहेगा, ठीक है, वो थोड़ा सा अजीब लगेगा। बाकी हाँ यहाँ पे रख सकते हैं हम चेस्ट बैक साइड में, ठीक है। यहाँ से हम अपना जो बैरल है उसको भी एसेस एसेस कर सकते हैं, यहाँ से हम बैरल का कर सकते हैं भाई, तो कोई जल्दी करके किसी की नज़र वहाँ पे नहीं जाएगी, ठीक है। बाकी ये हो चुकी भाई अपनी प्यारी सी गैलरी जो कि देखने में बढ़िया लग रही है। आप लोग कमेंट करके बताना आपको कैसी लगी। यहाँ पे भी दे दो यार थोड़ा सा लाइट, बेचारा क्राफ्टिंग टेबल अकेले ही बैठा हुआ, ठीक है। अब चलते हैं भाई अपने सेकंड जो रूम है अपना, बाहर अंधेरा हो चुका है इस पूरे में, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या करना है, हमारे पास यहाँ पर थोड़ा सा ग्लास होगा, ग्लास पैनल ले लेंगे हम, ठीक है। उसको पहले यहाँ से यहाँ तक प्लेस करेंगे ताकि डायरेक्ट कोई यहाँ से नीचे ना गिर जाए मेरी तरह, ठीक है। और <clears throat> अब मुझे पता है आधे लोग कमेंट में कुछ और कुछ लिख सकते हैं, तो गाइस मत लिखना, ठीक है, क्योंकि भाई समझ के थोड़ा बहुत समझ जा करो यार तुम भी यार, भाई हर बात बतानी पड़ती है तुम लोगों को यार।
ठीक है। और यहाँ पर और यहाँ पर भी लगा देते हैं। यार ये जो ग्रास वाला है ना गाइस, ये मेरे को बहुत ही पसंद है। मतलब इससे ना मतलब एक हो जाता है जो घर है उसका थोड़ा सा लुक बन जाता है, तो इस चीज़ के करके मैं इसको ज़्यादा यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। बस वो एक छोटा सा रीज़न है इसका कि मैं इसको इतना ही क्यों यूज़ करता हूँ। इसको यहाँ लगा देगा, हाँ अब ठीक है, बराबर बराबर लग रहा है। अ, उसके बाद क्या करना है, यहाँ से अब पहले यहाँ से सामान कलेक्ट हटाएंगे, उसके बाद वूल लेंगे, बेड लेंगे, कारपेट लेंगे। फिर अभी मैंने फर्नेस वगैरह तो कहीं लगाया नहीं है, मतलब नीचे मैंने कहीं किचन वगैरह नहीं बनाया क्या? ओ यस, ऐसा करते हैं इस जगह को हटा दो, यहाँ डबल फर्नेस लगा दो, छोटी बन गया भाई काम, ठीक है। ये भी दिखाओ, ये भी देखो, और फिलहाल के लिए तो I think अभी इसको भी दे दो, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है, हमने जगह देखनी है, दो का गैप, एक दो दो, एक दो, ठीक है, तीन, दो बेड, कारपेट, फिर अपना वाइट कारपेट, ठीक है। और ये हो गई भाई अपनी यहाँ पर एंड्रॉयड, बढ़िया लग रही है, जिसे नहीं लग रही कोई बात नहीं, चलता है कभी कभी तो किसी को भी कुछ कुछ चीज़ें अच्छी लगती नहीं है, तो उस चीज़ से ज़्यादा घबराने की बात नहीं है, अगली बार लगेगी। और यहाँ रख देते हैं भैया हम अपने दो आर्मर स्टैंड, ठीक है। बाकी जो इस सामने जगह खाली है यहाँ पे आ जाएगी भाई अपनी चेस्ट, ठीक है। और कुछ ऐसा सामान है जो यहाँ पे रखने लायक है और मैं रखने वाला हूँ। आइटम फ्रेम ले लेते हैं और इसको लगा देते हैं हम, कहाँ लगाया जाए आइटम फ्रेम, कहाँ लगाया जाए, कहाँ लगाया जाए, क्या लगा दूँ? और इसके अंदर क्या लगाऊँ, इसके अंदर, इसके अंदर, इसके अंदर, हाँ इसके अंदर ये रख देते हैं भाई। ऐसा लग रहा है ऐसे केक रखा हुआ होगा, ठीक है। और बाकी अब छोटा सा काम हो रहा है, पहले तो मैं थोड़ी इन्वेंट्री अपनी खाली कर दूँ। चलो चलो यहाँ चलो, ठीक है। आर्मर कहाँ है, ठीक है। तो पहले गो ये ले लो, फिर ये ले लो, फिर लेगिंग्स ले लो, फिर ये ले लो, ठीक है। सो गाइस फिलहाल जो ऊपर वाला रूम है गाइस वो भी मैंने कंप्लीट कर दिया है। देखो फिलहाल ये देखने में अच्छा लग रहा है, मतलब modernhouse के हिसाब से ज़्यादा गिच-पिच नहीं है यहाँ पे, ठीक है, बढ़िया लग रहा है। और यहाँ से हम नीचे आते हैं भाई, ये अपनी गैलरी हो चुकी है। यहाँ पे स्टोरेज के लिए भाई बहुत सारी चेस्ट रखी हुई है मैंने। बाकी यहाँ पे छोटा सा हमने फूड वगैरह पकाने के लिए है, और मतलब जितना सामान होना चाहिए उतना मैंने modernhouse में यहाँ पे रखा हुआ है। बाकी यहाँ से आ जाते हैं भाई अपने इस रूम में, एन्चांटमेंट रूम में, जो कि भाई प्यारा लग रहा है देखने में, ऐसी बात नहीं है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो यहाँ पे तेरह बुक शेल्फ्स हैं, वैसे तो सोलह होते हैं और अगर आपको बढ़िया एन्चेंटमेंट चाहिए तो, ठीक है। बाकी यहाँ स्टोरेज के लिए गाइस बैरल वगैरह मैंने बहुत लगा रखे हैं और इधर कुछ हिडन बैरल्स भी हैं ताकि आप लोग आराम से अपना सामान वगैरह छुपा सको, ठीक है। बाकी यहाँ से चलते हैं अब हाउस के बाहर की साइड, ठीक है। इतना काम होने के बाद अब आ जाते हैं हम अपने हाउस की इस साइड पे आराम से नीचे उतर के, ठीक है। और यहाँ पे भाई अपने पास होंगे बैम्बूज, अबे शुगर कैन नहीं लेना, बैम्बू लेना है यार, ठीक है। और इसको हम ऐसे करके यहाँ पे प्लेस कर देंगे, ठीक है। और थोड़ा इसको जल्दी ग्रो करवा देते हैं ऐसे करके, ठीक है। और ये बैक साइड में थोड़ा वो करके रखेगा, मतलब रोक करके रखेगा बेचारा, यहाँ पे कोई अंदर आ ना सके, ठीक है, बैक साइड से। वैसे तो बैम्बूस का आई थिंक आर पार टपा जा सकता है, टपा जा सकता है ना, नहीं जा सकता, टपा जा सकता है भाई, ठीक है। और अब जो लास्ट काम है वो है इस छोटा सा काम, वो मैं जल्दी से निपटा लेता हूँ। अपना वाइट कारपेट ले लो और ब्लू कारपेट भी मैं यहीं से ले लेता हूँ, ठीक है। एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, छः सात आठ नौ दस। तो ये लगा दिया भाई यहाँ पे एक प्यारी सी लाइन मैंने कारपेट की, यहाँ से मतलब पार्किंग वगैरह हो सकती है अपने यहाँ पे। सो गाइस फिलहाल आप लोग देख सकते हो जो अपना हाउस है गाइस उसका इंटीरियर मैंने बना के पूरा कंप्लीट कर दिया है। बाकी आप लोग देख सकते हो भाई मैंने इस पूरे हाउस में लालटेन ही लालटेन लटका दिया है भाई, बिल्कुल भी अंधेरा नहीं रहना चाहिए, मॉब वगैरह कहीं भी स्पॉन नहीं होना चाहिए। बाकी गाइस मैंने आप लोगों को बता दिया कि इस हाउस का इंटीरियर कैसे बनाना है, आप लोग इजी बना सकते हो गाइस। देखो बाहर से देखने में कितना प्यारा लग रहा है, वाओ। आराम से वहाँ पे बैठ के हम एन्चेंटमेंट एन्चेंटमेंट वगैरह कर सकते हैं, ठीक है। हो जाती है गाइस कभी कभी गलती, ठीक है। बाकी एक बार मैं आप लोगों को अंदर से दोबारा से दिखा देता हूँ। ये भाई अपनी एंट्री है प्यारी सी, और ये अपनी गैलरी गाइस देखो कितनी प्यारी लग रही है। उसके बाद आ जाते हैं अपने पहले रूम में, जो कि एक छोटा सा एन्चेंटमेंट रूम मैंने बनाया है, जहाँ पे हिडन बैरल वगैरह भी रखे हुए हैं, ठीक है। और यहाँ से आ जाते हैं भाई हम ऊपर वाले रूम में। ये आता है भाई अपना बेडरूम, जो कि भाई बहुत ही प्यारा लग रहा है, जो कि ब्लू और वाइट थीम में बहुत ही मस्त लग रहा है। तो आप लोग कमेंट करके बताना कि आपको ये हाउस कैसा लगा। और अगर आप लोग चाहते हो गाइस इस हाउस में एक मैं सीक्रेट क्या बोल सकते हैं उसको, बेस या फिर चेस्ट रूम, स्टोरेज रूम, कुछ भी अगर बनाना बनाना चाहते हो तो प्लीज़ मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना। Till then good bye and always like share subscribe and comment. Bye.